नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। हिमाचल में कांग्रेस के अंदर बगावत से उपजे सियासी संकट के दौरान प्रदेश की कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह का बयान काफी ज्यादा चौंकाने वाला है और ये बयान कांग्रेस पार्टी को एक नई टेंशन दे सकता है। दरअसल लोकसभा चुनाव की तैयारियों के बीच प्रतिभा सिंह ने कहा है कि BJP का कामकाज हमसे यानी कि कांग्रेस से काफी ज्यादा बेहतर है। आपको याद दिला दें कि अभी हाल ही में किस तरीके से राज्यसभा चुनाव के बाद वहां पर छह कांग्रेस के विधायक बागी हो गए और उन्होंने NDA समर्थक को वोट दिया, जिससे कि BJP के राज्यसभा उम्मीदवार हर्ष महाजन की जीत हुई और कांग्रेस के राज्यसभा उम्मीदवार अभिषेक मनु सिंघवी की करारी हार हुई है। अब इसको लेकर के कार्रवाई भी की गई और छह विधायकों को पार्टी से निष्कासित भी कर दिया गया है। हालांकि इस निष्कासन को लेकर के भी प्रतिभा सिंह ने यह कहा है कि पार्टी ने बहुत जल्दी निर्णय लिया है उनके निष्कासन को लेकर के, और साथ ही प्रतिभा सिंह ने यह तक कह दिया है कि अगर विधायकों की बात नहीं मानी जाएगी तो उनका नाराज होना जायज है। बता दें कि लोकसभा चुनाव पर हिमाचल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि कांग्रेस में हमें अभी बहुत कुछ करना बाकी है। सांसद के तौर पर मैंने अपने निर्वाचन क्षेत्र का दौरा बार-बार किया और लोगों की समस्याओं को जानने की कोशिश की है। ये सच है कि BJP की कार्यप्रणाली हमसे काफी बेहतर है। बता दें कि प्रतिभा सिंह ने कहा कि मैं पहले दिन से ही मुख्यमंत्री से कह रही थी कि हम आगामी चुनाव का मुकाबला तभी कर पाएंगे जब वो संगठन को मजबूत करेंगे। यह हमारे लिए बहुत कठिन स्थिति है। हम जमीनी स्तर पर बहुत सारी कठिनाइयों को देख सकते हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi के निर्देशों के मुताबिक BJP बहुत कुछ करने जा रही है। हम वहां कमजोर स्थिति में हैं। मैंने उनसे बार-बार आग्रह किया है कि हमें मजबूत होने की आवश्यकता है और पार्टी को संगठित करने की आवश्यकता है। मैं कह सकती हूं कि ये एक कठिन समय है, फिर भी हमें चुनाव लड़ना और जीतना है। वहीं जब उनसे सवाल पूछा गया कि क्या आप BJP में शामिल हो सकती हैं, क्योंकि सीधे तौर पर आपको याद दिला दें कि BJP के नेता जयराम ठाकुर ने विक्रमादित्य सिंह और प्रतिभा सिंह को खुला ऑफर दिया है कि वो BJP में शामिल होकर के लोकसभा का चुनाव लड़े। ऐसे में जब उनसे सवाल पूछा गया तो उनका कहना यही रहा कि हमारी आइडियोलॉजी शुरू से ही कांग्रेस के प्रति रही है, लेकिन कल को क्या होता है इस पर मैं कुछ नहीं कह सकती। एक बार आप भी सुनिए कि आखिर प्रतिभा सिंह इस पूरे हिमाचल के सियासी घटनाक्रम को लेकर के क्या कह रही हैं और किस ओर इशारा कर रही हैं।
से माननीय मुख्यमंत्री जी को यही बात कह रही थी कि आप संगठन को मजबूत करेंगे तभी हम आने वाले चुनाव का सामना कर सकते हैं। ये बहुत कठिन घड़ी है हमारे लिए। आप जानते हैं हमारे आदरणीय Modi जी के आदेश के अनुसार कितनी डिफिकल्टीज हमको दिख रही है फील्ड में कि भाजपा क्या करने जा रही है, क्या करेगी, कैसे इलेक्शन लड़ेगी, तो हम वहाँ कमज़ोर फुटिंग पर है। मैंने बार बार उनसे यही आग्रह किया कि हमारे को मजबूती करने की ज़रूरत है, पार्टी को संगठित करने की ज़रूरत है। आज जो हम इलेक्शन का सामना करेंगे वो definitely I I can say that it's a difficult time, पर फिर भी चुनाव तो चुनाव ही है, लड़ना है और उसमें जीत हासिल करना। कांग्रेस में अभी बहुत कुछ करने को हमारे को बाकी है। हालांकि आप जानते हैं एज एमपी मैंने सारा ही अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी का दौरा बार बार किया है। मैं लोगों से मिली हूँ, लोगों की बात को जानने का प्रयास किया, क्या उनकी डिफिकल्टीज है उसको जानने का प्रयास किया। हमारे पास सांसद निधि होती है जो जिसका बंटवारा मुझे बराबर बराबर हर हलके में करना था, और क्योंकि अब कभी भी कोड ऑफ कंडक्ट लग सकता है, फिर वो पैसा लैप्स हो जाएगा। तो ये इस विषय में मैंने सभी से फीडबैक लिया। ये बात सही है कि भाजपा की वर्किंग हमारे से बेहतर है, ये तो हाईकमांड ने डिसाइड करना है, that is not for me to decide कि मैं फील्ड में जाऊंगी। I I will go just like a worker, like a sitting MP and party अध्यक्ष के नाते मुझे सभी पार्टी के संगठन के लोगों को मजबूती देना मेरा काम है, जिसके लिए मैं प्रयासरत हूँ। ये माननीय मुख्यमंत्री ने डिसाइड करना था, कोई बड़ी भारी चीज तो थी नहीं। वो स्टैचू के लिए सभी कंट्रीब्यूट करने को तैयार थे कि हम लगाएंगे, हम बनाएंगे, हम लाएंगे मूर्ति। आप जगह तो दो, जगह तो दो। हमारी कितनी महात्मा गांधी की स्टैचू है, इंदिरा जी की स्टैचू है, डॉक्टर परमार की है, और उसी तरह से अटल बिहारी वाजपेयी की भी है। और तो हम भी चाहते थे कि वीरभद्र सिंह जी, जिनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा आज के मॉडर्न हिमाचल को बनाने में, तो ये सिर्फ हमारी चाहनी थी। सभी party worker across party lines also people felt कि ये होनी चाहिए, लगनी चाहिए, लोगों के सेंटिमेंट्स जुड़े हुए हैं उनके साथ। अभी तो कोई चर्चा नहीं हुई है, पर कल विक्रमादित्य ने अवश्य इस बात को अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि लोगों की चाह होते हुए और बार बार उनसे मांग करते हुए भी ये बात क्यों सिरे नहीं चढ़ पाई। देखिए, अब ये तो हाईकमांड डिसाइड करेगा, बिकॉज अब तो उनको निष्कासित कर दिया है। अब क्या उनका रोल रहेगा, क्या वो आगे स्ट्रेटजी बनाएंगे कि हैं जाएंगे ही जाएंगे वो अपने न्याय के लिए तो हर इंसान लड़ाई करता है, तो वो भी मुझे नहीं पता कि क्या डायरेक्शन थी और स्पीकर साहब ने ये जो फैसला दिया उससे वो लोग भी आहत हुए होंगे, क्योंकि वो सभी कांग्रेस लोग थे और वो अपनी हक की लड़ाई लड़ रहे थे, उनकी भी कुछ ना कुछ डिमांड्स थी।
कोर्ट तो जाएंगे वो लोग, कोर्ट तो जाएंगे। तो इतनी जल्दबाजी में फैसला क्यों हुआ?
मान लिया मैं राणा जी की बात करती हूँ, राजेंद्र राणा, जो कि एक हमीरपुर क्षेत्र से ये बड़ा एमिनेंट चेहरा है, जिन्होंने धूमल साहब को हराया और वो चाहते थे कि मेरी कहीं ना कहीं सरकार में एडजस्टमेंट हो। एक साल से ऊपर उन्होंने इंतजार किया, ये नौबत ही ना आती अगर उनको कहीं एडजस्ट कर देते।
आपको बता दें कि ये पूछे जाने पर कि लोकसभा चुनाव के लिए हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस के प्रचार का चेहरा कौन होगा, सीएम सुक्खू या फिर वो, इस पर प्रतिभा सिंह ने कहा कि वो आला कमान तय करेगा, ये तय करना मेरा काम नहीं है। मैं एक कार्यकर्ता की तरह, एक मौजूदा सांसद की तरह जाऊंगी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में संगठन और कार्यकर्ताओं को मजबूत करना मेरी जिम्मेदारी है और मैं इसके लिए सभी प्रयास कर रही हूं। साथ ही ये पूछा जाने पर कि क्या वो अयोग्य ठहराए गए छह कांग्रेस विधायकों से मिलेंगी, हिमाचल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि फिलहाल वे कड़ी सुरक्षा में हैं, इसलिए उनसे मिलना आसान नहीं है। मैं उनके संपर्क नहीं कर पा रही हूं क्योंकि उनके फोन स्विच ऑफ है, पूरे इलाके को घेर लिया गया है। आप उनसे बात नहीं कर सकते, आप उनसे मिल नहीं सकते, ये सब कुछ आसान नहीं है। देखते हैं कि आगे क्या स्थिति बनती है। आपको याद दिला दें कि सीधे तौर पर जिस तरीके से राज्यसभा चुनाव हुए हैं उसके बाद से ही हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार काफी ज्यादा संकट के मोड में इस वक्त आ चुकी है। ऐसे में जिस तरीके से प्रतिभा सिंह का यह बयान है काफी ज्यादा कांग्रेस पार्टी की टेंशन बढ़ा सकता है, क्योंकि यहां पर खुद जो हिमाचल प्रदेश की कांग्रेस अध्यक्ष है प्रतिभा सिंह, उनका यह मानना है कि जब वो जमीनी स्तर पर जा रही हैं, अपने सांसद क्षेत्र में जा रही हैं, तब लोगों से मिल रही हैं, तो उन्हें बाकायदा ये चीजें दिखाई दे रही है कि कैसे BJP काफी ज्यादा मजबूत स्थिति में है और BJP कांग्रेस से काफी ज्यादा बेहतर काम भी कर रही है। कांग्रेस की नेत्री के द्वारा ये बात स्वीकार करना कि BJP काफी मजबूत स्थिति में है। वहीं जब उनसे सवाल पूछा जाता है कि क्या आप कल की डेट में BJP में शामिल हो सकती हैं, तो इस पर भी उन्होंने बड़ा इशारा किया है और उनका कहना है शुरू से ही उनकी जो आइडियोलॉजी रही है, फिर चाहे उनके पति की हो या फिर उनके बेटे की हो या उनकी खुद की हो, वो कांग्रेस के प्रति रही है। लेकिन कल को क्या होता है इस स्थिति को लेकर के वो फिलहाल कोई भी बात नहीं कर सकती या फिर कोई भी राय नहीं दे सकती है। लेकिन आपको याद दिला दें कि सीधे तौर पर BJP के नेता जयराम ठाकुर ने खुला ऑफर न सिर्फ विक्रमादित्य सिंह को दिया बल्कि प्रतिभा सिंह को भी दिया है कि वो BJP में शामिल हो सकते हैं और आगामी लोकसभा चुनाव भी लड़ सकते हैं। गौर करने वाली बात यहां पर यह है कि जब विक्रमादित्य सिंह पार्टी से नाराज हुए थे और उन्होंने इस्तीफे की पेशकश की थी, तब एक बात उन्होंने बहुत ही सलीके के साथ उठाई थी और ये कहा था कि पार्टी में उनका अपमान किया गया है। यही नहीं, उनके पिता को भी सम्मानजनक चीजें नहीं दी गई है और एक मूर्ति बनाए जाने की उनकी काफी दिनों से मांग की जा रही है, उनके समर्थकों के द्वारा मांग की जा रही है, लेकिन आला कमान जो है वो दो गज जमीन भी उनके पिता को नहीं दे रही है ताकि उनकी एक मूर्ति शिमला में स्थापित की जाए। तो इस बात को लेकर के भी काफी ज्यादा विवाद है। हालांकि इस बीच हिमाचल में कई सारे पूर्व जो मुख्यमंत्री हैं वीरभद्र सिंह, उनके समर्थक भी खासा नाराजगी व्यक्त कर चुके हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।